Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, today in this video we are going to start a new chapter of class 6 English, which is the Friendly Mongoose. Mongoose मतलब होता है नेवला। आप सभी ने इसके बारे में सुना होगा, देखा भी होगा, नहीं तो आपको एक बार दिखा देते हैं। ये देखिए, ये है मंगूस, एक बहुत बड़े से चूहे जैसा ये होता है। और मंगूस और स्नेक, सांप और नेवले की जो एनिमिटी है, जो दुश्मनी है, उसके बारे में भी आप जानते होंगे, काफ़ी कहानियाँ भी है और इस चैप्टर में भी थोड़ा सा आपको जिक्र उसको देखने को मिलेगा। तो चलिए इसी के साथ स्टोरी स्टार्ट करते हैं। चैप्टर को रीड करेंगे और स्टोरी को समझेंगे। जितने भी कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स मुझे लगेंगे चैप्टर में, वो आपको साथ ही साथ एक्सप्लेन कर दिए जाएंगे। Chapter 2, The Friendly Mongoose. Once a farmer and his wife lived in a village with their small son. एक बार एक किसान और उनकी वाइफ अपने छोटे से बेटे के साथ एक गांव में रहते थे। They loved him very much, और वो अपने बेटे को हर पेरेंट्स की तरह बहुत प्यार करते थे। We must have a pet, हमें एक पेट, एक पालतू जानवर रखना चाहिए। The farmer said to his wife. One day, एक दिन फार्मर अपनी वाइफ को कहता है कि हमें कोई पेट रखना चाहिए। When our son grows up, जब हमारा बेटा बड़ा होगा, he will need a companion, तो उसको एक साथी की ज़रूरत होगी। This pet will be our son's companion, ये जो पेट है, हमारा जो पालतू जानवर होगा, वो हमारे बेटे का कंपेनियन, साथी बनेगा। His wife liked the idea, उसकी वाइफ को ये आइडिया पसंद आता है। वन इवनिंग, और एक शाम को, the farmer brought with him a tiny mongoose, जो फार्मर है वो अपने साथ एक छोटा सा नेवला लेकर आता है। It's a baby mongoose, ये मंगूस का बेबी है, said his wife, but will soon be fully grown, लेकिन ये जल्दी ही बहुत बड़ा हो जाएगा। He will be a friend to our son, और ये फिर हमारे बेटे का दोस्त बनेगा। ये देखिए, ये फैमिली है उनकी पूरी और ये मंगूज है। Both the baby and the mongoose grew, baby और मंगूज दोनों बड़े होते हैं। इन 5 और 6 मंथ्स, और 5 और 6 महीने में ही the mongoose had grown to its full size, जो नेवला है वो उसके फुल साइज तक ग्रो हो जाता है, मतलब बिल्कुल बड़ा हो जाता है। A lovely animal with two shining black eyes, और बहुत ही प्यारा जानवर था जिसकी दो चमकदार आंखें, एंड अ बुशी टेल, और एक खूब बाल वाली रेशेदार टेल थी। The farmer son was still a baby in the cradle, और फार्मर का जो बेबी था वो अभी भी, सन जो था वो अभी भी छोटा बच्चा ही था पालने में। ह्यूमन बेबी आप जानते हैं 5-6 मंथ्स में ज़्यादा ग्रो नहीं करते, लेकिन कई एनिमल्स के बेबीज़ जो है वो बड़े हो जाते हैं। Sleeping and crying alternatively, alternatively मतलब कभी वो कभी कभी रोता था, कभी फिर सोता था, फिर सोता रोता रोता सोता, ये वो करता रहता था, कभी ये कभी वो।
वन डे एक दिन the farmer's wife wanted to go to the market. Farmer की जो वाइफ है वो मार्केट जाना चाहती है। She fed the baby, वो बे-, बेबी को फीड कराती है and rocked him to sleep in his little cradle, और उनको उसके छोटे पालने पे सोने के लिए रख देती है। Picking up the basket, basket उठाती है टोकरी। She said to her husband, और फार्मर से उनके हस्बैंड से कहती हैं, I am off to the bazaar, मैं बाजार जा रही हूँ। The baby is sleeping, और बच्चा जो है वो सो रहा है। Keep an eye on him, उसका ध्यान रखना। कीपिंग एन आई मतलब ध्यान रखना। फ्रैंकली, सच बताऊं, I don't like to leave the child alone with the mongoose, मैं बच्चे को मंगूस के साथ अकेला नहीं छोड़ना चाहती। You need not be afraid, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, said the farmer. The mongoose is a friendly animal, ये तो एक फ्रेंडली एनिमल है, दोस्ताना पशु है, ये नुकसान नहीं पहुंचाएगा मतलब। It's as sweet as our baby, ये हमारे बेबी जैसा ही स्वीट है। And they are the best friends, they are best of friends you know, और वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, हमारा लड़का and the mongoose. The wife went away, wife चली जाती है। And the farmer having nothing to do in the house, और फार्मर जिसके पास घर में करने के लिए कुछ नहीं था, डिसाइडेड टू गो आउट, वो बाहर जाने की सोचता है। And take and take a look at his field not far away, वो सोचता है जाके एक बार अपने खेत देखा हूँ जो कि बहुत दूर नहीं थे। He ran into some friends, वहाँ जाता है तो उसको कुछ दोस्त मिल जाते हैं। ऑन the way back, वापस आते टाइम रास्ते में, and didn't return for quite some time, और वो कुछ टाइम तक वापस नहीं आता। The farmer's wife finished her shopping, farmer की जो वाइफ है वो अपनी शॉपिंग फिनिश करती है, and came back home with a basket full of groceries, और वो वापस आती है बास्केट फुल, एक टोकरी भर की ग्रोसरीज, घर का सामान लेकर। She saw the mongoose sitting outside as if waiting for her, वो देखती है कि मंगूस जो है नेवला वो बाहर बैठा है जैसे कि उसका रास्ता देख रहा हो। ऑन सीइंग हर, उनको देखकर, वाइफ को देखकर, ही रैन टू welcome हर, वो दौड़ के जाता है और उनको welcome करता है। एज वॉज कस्टमरी, और ये कस्टमरी रिवाज ही था, वो हमेशा ऐसा ही करता था। The farmer's wife took one look at mongoose, farmer की वाइफ एक बार मंगूस को ध्यान से देखती है, एंड स्क्रीम्ड, और जोर से चिल्लाती है, ब्लड, खून, she cried. The face and paws of mongoose were smeared in blood, जो फेस, मुंह और पॉज, जो पंजे थे मंगूस के, वो ब्लड में स्मीयर्ड मतलब बिल्कुल सने हुए थे। You wicked animal, शैतान जानवर, you have killed my baby, तुमने मेरे बेबी को मार दिया। She screamed hysterically, hysterically मतलब होता है पागलों की तरह वो स्क्रीम करने लगी, चिल्लाने लगी। She was blind with rage, और वो रेज मतलब गुस्से से ब्लाइंड बिल्कुल अंधी हो गई। And with all her strength, और पूरी स्ट्रेंथ से, अपनी पूरी ताकत से, brought down the heavy basket full of groceries, जो ग्रोसरीज की भरी हुई बास्केट थी वो नीचे पटक देती है on the blood smear mongoose, किसके ऊपर, जो खून से सना हुआ मंगूज था उसके ऊपर। And ran inside to child's cradle, और दौड़ के बच्चे के जो क्रेडल है, झूला, उसके पास जाती है। The baby was fall fast asleep, baby जो है वो अभी भी सोया हुआ था। But on the floor lay a black black snake torn, लेकिन फ्लोर पर वहीं नीचे ज़मीन पर एक काले रंग का सांप बिल्कुल टॉर्न, मतलब टॉर्न मतलब ऐसे फाड़ना होता है, लेकिन यहाँ पर कटा हुआ बीच से, एंड ब्लीडिंग, और खून से भरा हुआ पड़ा हुआ था। इन अ फ्लैश, बहुत जल्दी, she realised what has happened, वो समझ गई कि क्या हुआ होगा, आप भी समझ गए होंगे ज़रूर। उसने ये स्नेक इसके बेबी को हार्म पहुंचाने के लिए आया होगा और मंगूज ने इसको मार दिया होगा। She ran out looking for the mongoose, वो बाहर जाती है मंगूज को देखने के लिए। ओह you save my child, तुमने मेरे बेटे को बचा लिया। You killed the snake, तुमने सांप को मारा। What have I done, और मैंने ये क्या किया। She cried touching the mongoose, वो रोती है मंगूज को टच करते हुए। Who lay dead and still, जो कि मरा हुआ है वहाँ पर और स्टिल अभी लेटा हुआ है बिना हिले डुले। अनअवेयर ऑफ हर सॉबिंग, जो कि बिल्कुल अनजान है, जो वो सॉब कर रही है, रो रही है, सिसकियाँ ले रही है उससे। The farmer's wife who had acted hastily, farmer की जो वाइफ जिसने बहुत जल्दबाजी में एक्ट कर दिया, and rashly stared long at dead mongoose, बहुत देर तक डेड मंगूज को स्टेयर करती रही, देखती रही। Then she heard the baby crying, उसके बाद उसने देखा कि बेबी रो रहा है। वाइपिंग हर टीयर्स, अपने आंसू को पोंछते हुए, she went in to feed him, और वो उसको फीड करने के लिए अंदर चली जाती है। ये कहानी है जो पंचतंत्र से ली गई है और आपको क्या सीख मिलती है इससे कि कभी भी गुस्से में, when you are very angry, कोई भी ऐसा डिसीजन नहीं लेना चाहिए, स्पेशली ऐसा डिसीजन जिससे किसी को या आपको बाद में हार्म हो। Okay, so that's all students, इसी के साथ आपका चैप्टर फिनिश होता है। होपफुली चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, जो ये कहना चाह रहा है आपको, जो सीख आपको इससे मिलती है वो भी आप समझ गए होंगे। Thank you so much for watching. बहुत जल्दी इसके क्वेश्चन आंसर्स एंड क्विज भी अपलोड कर दी जाएगी।